नमस्कार सभी के लिए। स्वागत करता हूँ आपके YouTube channel पे अपने five silent war in daily life. वैसे तो सभी राज्यों के लिए बात है, लेकिन मैं बात करूँगा अपने राज्य की, उत्तराखंड से शुरू करूँगा। विद्यालय में इतिहास सभी ने पढ़ा है और पढ़ भी रहे हैं, परंतु किसका इतिहास और कहाँ का इतिहास? हर राज्य को चाहिए कि वह अपने राज्य का इतिहास सरकारी व प्राइवेट स्कूलों में पाठ्यक्रम में शामिल करें। इससे क्या होगा? ऐसा करने से हर राज्य की गरिमा, गौरव और अखंडता बनी रहेगी तथा साथ ही उस राज्य की बोली का भी अध्ययन किताब के माध्यम से शब्द, वाक्य, बोली, कथा, मुहावरे पढ़ाए जाएं। ऐसा करने से उस राज्य की महिमा, परंपरा व संस्कृति बची और बनी रहेगी। आजकल चल भी रहा है, बड़े नेता लोग परेशान हैं, लोग परेशान हैं कि उत्तराखंड में पलायन हो रहा है, लेकिन इसका मेन, इसका मूल कारण है क्या? या लोगों का शहर की तरफ ज़्यादा ध्यान है? नहीं। लोगों को यहाँ पे कोई कमी है? नहीं। मेन बेसिक का तो मुझे भी नहीं पता कि मेन बेसिक क्या है, लेकिन यहाँ का जो राज्य का इतिहास है, अगर उसे स्कूल के पाठ्यक्रम में, चाहे वो सरकारी हो या प्राइवेट हो, अगर उसमें शामिल किया जाए, बच्चे अगर उसे बचपन से पढ़ें फिर बड़े हों, तो मेरे ख्याल से कुछ कुछ तो शायद फ़र्क पड़ेगा। उत्तराखंड का ही इतिहास बहुत प्राचीन है, गौरवशाली भी है। जब यह केदारखंड हुआ करता था। किताबें बहुत हैं बाज़ार में, साथ साथ सामान्य ज्ञान की भी इतनी किताबें हैं, परंतु सिर्फ सरकारी नौकरी के समय पे वो दिखाई पड़ती हैं। विद्यालय में यह बीज बोने की आवश्यकता है। ऐसा करने से राज्य के व्यक्ति को और विद्यार्थी व धीरे धीरे पूरे जन समाज को उस राज्य की जिसमें वह रह रहा है उसकी जानकारी होगी और भविष्य में राज्य स्तर की परीक्षा में भी सहायक होगा। बचपन से अगर कोई इन इतिहास को पढ़ लेगा तो मेरे ख्याल से उसमें बाद में सामान्य ज्ञान की किताब पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, उसके बदले में शायद वो कुछ और पढ़ सकता है एडवांस में। स्कूल समय से पाठ्यक्रम में राज्य का इतिहास, संस्कृति व परंपरा यदि पढ़ाया जाएगा तब शायद राज्य की गरिमा, महिमा व गौरव का परचम लहरेगा। सिर्फ गाने या फिल्म या दो चार फिल्म, इक्की दुक्की फिल्में आती हैं, इनका वेट करें, फिर इनको देखें, फिर हमारे अंदर क्रांति जगह ये वो भी नहीं जगती। खैर ये संभव नहीं है, इससे कुछ भी नहीं होगा। देश के सच्चे इतिहास के साथ साथ राज्य के इतिहास को भी पाठ्यक्रम में अनिवार्य किया जाना चाहिए। यही सामान्य ज्ञान है और यही विशेष ज्ञान भी है।
शायद आजकल में पलायन को लेकर के राजनीतिक गलियों में बड़ा खलबली है। इसमें मैं लिखना चाहूँ, पूरी किताब लिख सकता हूँ, मुझे लिखने का बड़ा शौक़ है, क्योंकि लिखा सोच के लिखा जाता है और जो सोच के लिखा जाता है वो बिना दिखाई दिए हम लिख नहीं सकते। जो दिखता है वही सोचते हैं और जो सोचते हैं वही लिखते हैं। ये मैसेज किसी भी प्रकार से यदि किसी राजनीतिक या पॉलिटिकल में जिसका कोई फ्यूचर हो या जो उसमें है, अगर उन तक ये मैसेज पहुँचे, शायद शिक्षा मंत्री की अगर यदि मैं बात करूँ डायरेक्ट तो तो वैसे ये कोई आदेश और निर्देश तो है नहीं, लेकिन जन समाज के लोग हैं तो अपनी बात कहने का पूरा अधिकार है। ये जितना भी राज्य का इतिहास है, अगर इसको स्कूल लेवल पे पाँचवीं छठवीं क्लास से अगर शुरू करा जाए राज्य का इतिहास, तो बचपन से अगर उस बीज को स्कूल में अगर बोया जाएगा, ज्ञान का बीज, शिक्षा का बीज या राज्य के इतिहास का बीज, क्योंकि राज्य का जो इतिहास होता है वही हमारी धरोहर होती है, बुनियाद होती है। अगर बच्चा अगर बचपन से अगर इतिहास को सही से पढ़ेगा, सही से इतिहास को जानेगा, तो उसको अपने आप पे गौरव होगा, स्वाभिमान होगा और अभिमान होना भी ज़रूरी है, इसमें कोई गलत नहीं है, क्योंकि अभिमान अगर सही के लिए हो तो वो गलत नहीं है। लेकिन ऐसा कुछ है नहीं और एक छोटा बच्चा पूरे देश का इतिहास पढ़ रहा है, पूरे देश का इतिहास। अब छोटी सी दिमाग के अंदर पूरे देश का इतिहास समा पाना मुश्किल है। पहले मेरे ख्याल से राज्य से शुरुआत करें तो राज्य से बन बन के देश बनता है, फिर जाके कुछ होगा। और हर राज्य में जो छोटी छोटी समस्याएँ हैं वो भी मेरे ख्याल से ख़त्म हो जाएँगी अपने अपने राज्य के हिसाब से।